Hello and welcome to Let's Crack UPSC CSE. My name is Pratik Nayak and I welcome you all on the largest YouTube platform for civil service preparation. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Let's Crack UPSC CSE की प्लेटफॉर्म के ऊपर। हम लोग डिस्कस कर रहे थे ncert की सीरीज को। आज के क्लास के अंदर buddhism और बुद्धा के टीचिंग्स को ऑलमोस्ट कंक्लूड करेंगे and then will be going towards the follower and spread of Buddhism, कि कैसे buddhism का स्प्रेड हुआ। तो आप में से जो भी विद्यार्थी यहाँ पे हमारे अनअकैडमी के let's crack UPSC CSE के ऊपर जुड़े हैं, उन सबको तो मेरे बारे में परिचय होगा। All the new students who just newly joined on this platform, they are most welcome. In fact मेरा थोड़ा बहुत ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। I been teaching since last even 8 years, almost 8 साल कवर हो गए। History, art and culture is my forte, right from GS to optional and one of the top educators on the Unacademy platform. मैं आपके लिए फिर से इनफैक्ट ncert की सीरीज़ को कंटिन्यू कर रहा हूँ। हमने buddhism को पिछले क्लास के अंदर देखा था and we had discussed about the story of Buddhism, है ना। तो आप याद करिए पिछले क्लास के अंदर कि हमने क्रोनोलॉजी के अंतर्गत क्या समझने की कोशिश की थी सर, है ना। तो हमने आपको बुद्धा के बारे में बताया था। We had discussed the story of Buddha. या 600 BC onward से we had studied the new philosophies. हमने पहले तो नई नई फिलोसफीज देखी थी। यही फिलोसफीज के अंतर्गत मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि टोटल 64 से ज़्यादा अलग अलग संप्रदाय बन के आए sir. More than 64 sects evolve during this period. ये 64 संप्रदायों के अंतर्गत एक तो वर्धमान महावीर के द्वारा दिया गया इनफैक्ट है ना, जो jainism का ट्रेडिशन है वो बहुत पॉपुलर होता है over a period of time. And then we see that Siddharth Gautam की जो टीचिंग्स थी वो भी इसके अंदर से और पॉपुलर होगी और वहाँ से ही बेसिकली क्या बन जाता है, buddhism का डेवलपमेंट होगा। तो कल के क्लास के अंदर मैंने आपको स्टोरी ऑफ बुद्धा बताई थी इन the yesterday's class. अगर आपने यहाँ पे क्लास को अटेंड किया होगा तो we had discuss the story of Buddha. In fact मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि जो गौतम है उनकी स्टोरी क्या रहती है, सिद्धार्थ गौतम की स्टोरी क्या रहती है सर, ठीक है ना। So what was the story, वो युवराज के रूप में कैसे ट्रांजिशन करते हैं और उसके बाद उनको बेसिकली जब यहाँ पे एनलाइटनमेंट होता है, यही एनलाइटनमेंट की घटना को क्या कहते हैं, निर्वाण कहते हैं सर। और यही निर्वाण के बाद what do we see, we come to know Siddharth Gautam became Gautam Buddha. Gautam Buddha का मतलब क्या है कि उनको बुद्धि आ गई थी, वो बोधि बन गए थे सर, है ना, वो ज्ञानी बन गए थे और उन्होंने फिर अपना जीवन लोगों की जो दुख है वो दूर करने में उन्होंने बिता दिया सर, ठीक है। तो कल हमने थोड़ी बहुत टीचिंग्स के बारे में डिस्कस किया था। Yesterday we had seen the teachings of Buddha और मैंने आपको समझाने की कोशिश की थी कि बुद्ध ने अपनी टीचिंग्स के अंतर्गत क्या कहा। तो इसमें इनफैक्ट फोर नोबल ट्रूथ के बारे में हमने देखा था। चतुर अरियानी सत्य के रूप में उसको पहचानते हैं या फोर नोबल ट्रूथ के बारे में उसको पहचानते हैं कि सिद्धार्थ ने अपने टीचिंग्स के अंदर जीवन की चार सच्ची या कड़वाई या मैं कहूँगा वास्तविकता बताई थी, जहाँ सिद्धार्थ ने कहा था कि जीवन में दुख ही दुख है और दुख का कारण क्या है सर, तृष्णा है, हमारी डिजायर्स है और डिजायर्स के आधारित ही हम लोग दुखी होते हैं, क्योंकि the more the desires the more unhappy we are, है ना, कि जीवन में जितने दुख होते हैं डिजायर्स के कारण। तो ये सब चीज़ें देखी थी। आज यही टीचिंग्स के ऊपर से और फर्दर एक्सप्लेनेशन करने की कोशिश करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि बुद्धा के टीचिंग्स का रिलेवेंस आज की तारीख में क्या है इसके अलावा बुद्ध ने अष्टांगिका मार्ग की बात की थी, उसके ऊपर भी हम लोग चर्चा करेंगे। कल मैंने थोड़ा बहुत ब्रीफ आपको बताया था और उसको आज आगे चलेंगे सर, ठीक है ना। तो बिफोर प्रोसीडिंग फर्दर मैं आपको इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करना चाहूँगा regarding the Tamil language. In fact आप UPSC की तैयारी तमिल मीडियम में कर रहे हो, any of your friends who are preparing in the Tamil medium, Unacademy is creating और conducting a summit on 15th of August, है ना। तो 15 अगस्त को है, जिसे अनअकैडमी संगम नाम दिया गया है। अब you might be aware about Sangam, है ना। आपने पोस्ट मौर्यन पीरियड के अंदर देखा होगा कि इनफैक्ट है ना, साउथ इंडिया के अंदर चोला, चेरा, पंड्यास की डायनेस्टीज उभर के आई। तो वैसे अनअकैडमी भी यहाँ पे आपके लिए फाइनेस्ट प्लेटफॉर्म क्रिएट कर रहा है, ज़रूर से अटेंड करेगा। या आप में से जो भी फ्रेंड्स जो तमिल लैंग्वेज जानते हैं, जिनको वर्नाकुलर लैंग्वेज के अंदर तैयारी करनी है, वो भी ये संगम को अटेंड कर सकता है, but specially for the Tamil medium only. खैर, इसके अलावा my batches are running on the Unacademy platform. I've been teaching optional subjects since 14th of July. If you have not taken the subscription, you are most welcome to join it by using the code PNLIVE. In fact, we have got a modern history course as well, जो आज से शुरू हो रहा है 11 तारीख से सर, है ना, मतलब शुरू हो गया है आज। जब तक ये सेशन देख रहे हो तो we have already conducted a live session. और अगर आपने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया तो GS optional दोनों का कंबाइंड सब्सक्रिप्शन लीजिए। इनफैक्ट हिस्ट्री को पूरा कॉम्प्रिहेंसिव भी मैं करा रहा हूँ सर, ठीक है ना। तो this is the course that we are launching today. We have already launch the session and this is a very comprehensive course of 80 hours for general studies history. तो सब्सक्रिप्शन लेने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स अवेलेबल है, उसके ऊपर क्लिक करिएगा, PN live code डालिएगा। ये इनफैक्ट एक बैच कोर्स है, इसमें इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर के साथ हम लोग कोर्स कंडक्ट करवा रहे हैं। तो मैं हूँ, मृणाल सर है, और भी आपको टीचर्स दिख जाएंगे जो इसके पार्ट है सर, है ना। तो मोस्ट welcome आपको मिलेगा इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर्स के ग्रुप के द्वारा, आपकी पूरी की पूरी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। नोट्स अवेलेबल है, सब्सक्रिप्शन पैकेज के अंदर आपकी टेस्ट सीरीज आ जाती है, प्रीलिम्स मेंस ऑप्शनल तक की टेस्ट सीरीज है, लोन फैसिलिटी अवेलेबल है, अश्योरेंस मिलता है कि आप आज सब्सक्रिप्शन लोगे तो अगले साल की मेंस तक की वैलिडिटी है। And best part is you have got fantastic discount offers running, है ना। तो ये 18th of अगस्त तक ही है। In fact mark my words, you are got very few time left, है ना। तो आज ऑलमोस्ट 11 तारीख हो गई है, तो नेक काम में देरी कैसी। सब्सक्रिप्शन लेते समय ये कोड को ज़रूर से यूज़ करेगा और आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। इनफैक्ट आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी अवेलेबल है, इसके अंदर आप मेंटरशिप भी रख सकते हो। हमारे यहाँ पे ऑप्शनल की बहुत सारी बैचेज शुरू हो रही है एंड आज इनफैक्ट एक ऑप्शनल के कार्निवल शुरू हुआ है। नेक्स्ट वीक भी ऑप्शनल का कार्निवल शुरू होगा। मेरे भी नए ऑप्शनल के कोर्सेज इसके अंदर लॉन्च होंगे, आप इनको भी अटेंड कर सकोगे पूरे के पूरे कॉम्प्रिहेंसिवली। इनफैक्ट फीस काफ़ी बढ़ने वाली है। ये जो सब्सक्रिप्शन ऑफर है 47,000 रुपीज़ के अंदर एक साल आपको, या 49,000 रुपीज़ के अंदर एक साल मिल रहा है। This will eventually increase over a period of time. तो मोस्ट welcome है, आप हमारे साथ जुड़िए इंडिया के टॉप मोस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म के ऊपर, और आपको अश्योरेंस दिया जाता है कि 2 साल या इससे ज़्यादा सब्सक्रिप्शन लेने के ऊपर अगर आप एग्जाम क्लियर नहीं कर पा रहे हो तो हम आपको एक साल का एक्सटेंशन भी दे देंगे। मतलब you'll give you plus 1 year extension just because आपकी तैयारी के अंदर कोई कमी ना रहनी चाहिए सर, है ना। टेस्ट सीरीज इसके अंदर कवर हो जाएगी, अश्योर्ड मेंस की आपकी कवरेज मिल रही है सर, ठीक है, अगले साल तक।
इनफैक्ट आपको यहाँ पे लोन फैसिलिटी अवेलेबल है, बुक सेट अवेलेबल है। मैंने बुक के ऊपर एक पूरा वीडियो बनाया, 20 बुक्स का पूरा सेट मिलता है, बहुत ही अपग्रेडेड है, इन्फॉर्मेटिव है, वो भी हम लोग यहाँ पे कवर करवा के दे रहे हैं। आइकॉनिक के अंदर आपको मेंटरशिप अवेलेबल करवाई जा रही है, जहाँ पे आप डेडिकेटेड मेंटर के थ्रू अपनी तैयारी को कर सकते हो। तो कोई भी प्रकार की तैयारी होगी अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म के ऊपर आप इफेक्टिवली कर पाओगे एंड ये आपके लिए बहुत फायदेकारक रहेगा। तो मोस्ट welcome है आप लोगों को, बैचेस के अंदर ज्वाइन करिए। ऑप्शनल की डेडिकेटेड सब्सक्रिप्शन लेनी है तो भी ले सकते हो, पर मैं तो कहूँगा कि जीएस ऑप्शनल दोनों का कंबाइन लीजिए, सो that आपकी बाकी सारे सब्जेक्ट्स की भी तैयारी होगी। ऑप्शनल में मैं हूँ या और कोई ऑप्शनल है, जैसे फॉर एग्जांपल एंथ्रोपोलॉजी ऑप्शनल है, पॉल साइंस ऑप्शनल है, पबेड है, we have got expert teachers for that subject as well, है ना। तो उसकी भी आपकी तैयारी यहाँ से बहुत इफेक्टिवली हो पाएगी। बैच कोर्सेज हो जाएगी आपके, यहाँ पे टेस्ट सीरीज अवेलेबल है और इनफैक्ट स्कॉलरशिप टेस्ट भी हम लोग कंडक्ट करवाते हैं। Every Sunday we have got scholarship test known as the Unacademy Combat. आप इसके अंदर भी पार्टिसिपेट कर सकते हो, मेरे स्पेशल क्लासेस देख सकते हो। स्पेशल क्लासेस के अंतर्गत मैंने बहुत सारे टॉपिक्स को कवर करवाया है, आप इसको अटेंड करिए। ये फ्री के अंदर है, खाली यही कोड को यूज़ करना है PNLIVE। Description box में लिंक अवेलेबल है, इसको भी अटेंड करिए। और हर संडे, एवरी संडे इनफैक्ट है ना, आप यहाँ पे पार्टिसिपेट करिए। इनफैक्ट अब 15 अगस्त को नेक्स्ट कॉम्बैट होगा, 15 अगस्त को नेक्स्ट कॉम्बैट होगा, इसमें भी आप ज़रूर से पार्टिसिपेट करिएगा। 60 क्वेश्चंस या फिर 56 क्वेश्चंस इन 60 मिनट्स और हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चंस मैं सेट करता हूँ बहुत सारे कॉम्बैट्स के अंदर। इसके वीडियो सॉल्यूशंस मिलते हैं और बेस्ट प्राइस आपको प्राइजेस भी मिलेगी। चलिए वापस चलते हैं, हम लोग डिस्कस कर रहे थे रिगार्डिंग the buddhism. अब देखिए बुद्धा की टीचिंग्स के ऊपर थोड़ी बहुत चर्चा कर देते हैं और बुद्ध ने क्या बताया था और बुद्ध के टीचिंग्स के इर्द गिर्द क्या बातें हो रही थी उसके ऊपर मैं चला जाता हूँ। तो हम लोग है ना कल के क्लास के अंदर जो भी बातें कर रहे थे वो डायरेक्टली buddhism के ऊपर ही चले जाएंगे, क्योंकि 6th century BC में जो भी ट्रेडिशंस है उसमें बहुत सारे श्रमण ट्रेडिशंस आए थे। buddhism भी एक्चुअली ये श्रमण ट्रेडिशन का ही पार्ट है। एंड इसमें मकाली गोसाल भी थे, अजीत भी थे, फिर jainism में निर्ग्रंथ नाथपुत्र भी हुआ करते थे, मैंने आपको महावीर के लिए नाम बताया था। तो वैसे बुद्ध भी हुआ करते थे सर, ठीक है। और बुद्ध के टीचिंग्स के अंतर्गत हमने कल के क्लास के अंदर बताया था कि बुद्ध किस तरह से रियलिटी ऑफ लाइफ को दर्शाते हैं एंड इनके टीचिंग्स के अंतर्गत किन किन चीज़ों की बातें कवर होती है सर, ठीक है ना। तो we had discuss कि वो अपना संसार छोड़ देते हैं जन्म के बाद। In fact at the age of 29 उनकी शादी भी होती है, उनको मटेरियलिस्टिक कंफर्ट में भी रखा गया था। बट जब वो पहली बार दुनिया मतलब अपने पैलेस के बाहर गए तो उन्होंने एक बीमार आदमी को देखा, उन्होंने एक बूढ़े इंसान को देख लिया, एक डेड बॉडी को देखा और उसके बाद उन्होंने बेसिकली एक होमलेस मेंडिकेंट को देखा। मेंडिकेंट का मतलब है एक संत को देखा, साधु को देखा, फकीर को देखा। आज की तारीख में हम शब्द यूज करते रहते हैं सर, ठीक है। तो इन सबको देखने के बाद बुद्ध ने इनफैक्ट अपना संसार छोड़ दिया। ये संसार छोड़ने के बाद वो यहाँ से वहाँ भटके, वो जीवन की सच्चाई ढूंढ रहे थे, है ना। तो श्रमण किसको कहते हैं, याद रखेगा कि they are truth seekers. श्रमण का अगर आपको डेफिनेशन पूछता है, ऑलरेडी 2020 के अंदर पूछ दिया गया है कि श्रमण किसे कहते हैं, तो they are known as truth seekers. Truth seekers का मतलब क्या है कि ये सच्चाई के शोध में जाने वाले लोग हैं। They are the people who are actually In process of realizing the truth of life. तो बुद्ध भी सच्चाई जीवन की ढूंढने के लिए संसार छोड़ के चले गए थे और मटेरियलिस्टिक कंफर्ट को उन्होंने ओके टाटा बाय बाय कर दिया, गुड बाय कर दिया, खत्म कर दिया और वो इवेंचुअली अपनी रास्ते के ऊपर चले जाते हैं सर, ठीक है। यही रास्ते के ऊपर चलते चलते उनको काफ़ी सारे लोग मिले सर, उन्होंने काफ़ी सारे अनुभव किए। अलारा कल्म से पढ़े, फिर हमने आपको बताया था उदक से पढ़े, या रामपुत्र कहते हैं उनसे पढ़ते हैं वो। And over a period of time 29 साल की उम्र के बाद वो संसार छोड़ा, तो 35 साल की उम्र में उनको एनलाइटनमेंट प्राप्ति होती है। यही एनलाइटनमेंट प्राप्ति के बेसिस के ऊपर बुद्ध ने अपने धम्म का प्रचार करने की शुरुआत की और लोगों को कहा कि आप अपने राइटियस लिविंग दीजिए। और ये धम्म के प्रचार के तहत उन्होंने मिडिल पाथ लिया, जिसे हम लोग कहते हैं दी मध्यम मार्ग। एंड इसी के अंतर्गत अष्टांगिका मार्ग को प्रपोज किया गया। अष्टांगिका मार्ग का मतलब क्या है? There are 8 resolutions that you need to take. मैंने आपको कल के क्लास के अंदर उनको समझाया भी हुआ था। खैर, अब टीचिंग्स ऑफ बुद्ध के ऊपर चले जाते हैं कि बुद्ध क्या क्या चीज़ें बोलते हैं। अब देखिए, बुद्ध के सीधे टीचिंग्स जो थे वो गुरु शिष्य परंपरा में थे और बुद्ध ने टीचिंग्स के रूप में संघ का निर्माण किया था सर, ठीक है। Buddha had established actually संघ। संघ का मतलब समझ में आता है? संघ का मतलब है एक ऑर्गेनाइजेशन सर, ठीक है। तो Buddha had actually established an organisation that is known as the Sangha. और संघ के द्वारा बुद्ध की इनफैक्ट बहुत सारी टीचिंग्स थी, वो सब एक किताब के अंदर कंपाइल की गई थी जिसका नाम था सुत्त पिटक। तो एक्चुअली होता क्या है कि बुद्ध के मृत्यु के बाद एक बच्चे ने यहाँ पे गई कल मतलब यस्टरडेज क्लास के अंदर एक कमेंट लिखा था कि सर कितनी काउंसिल होती है सर, है ना। तो होता क्या है कि आफ्टर बुद्धा, मतलब बुद्ध का टाइम कौन सा था, तो हम लोग चलो एक मोटे मोटे तौर के ऊपर एक प्री एस्टेब्लिश टाइमलाइन है, वो है 468 से लेके 483 BC तक का पीरियड सर, ठीक है। अब इस पीरियड के अंतर्गत जब हम लोग बुद्ध की स्टोरी को देखेंगे तो बुद्ध के मृत्यु के बाद, मतलब इनका जन्म कहाँ हुआ था, लुम्बिनी के अंदर हमने देखा था सर, ठीक है। और इनका मृत्यु कब होता है, कुशीनगर के अंदर होता है सर, ठीक है। अब इन बिटवीन this time Buddha एक जगह से दूसरी जगह घूम रहे थे in the form of Vihar sir, ठीक है। So whenever he used to travel from one place to other place, he used to stay at a particular place. और जहाँ पे इनका प्लेस ऑफ रेसिडेंस था उसे विहार के रूप में पहचानते हैं। बहुत सारे राजाओं ने इनके लिए गुफाएं बना के दी। वैसे ही आप देखोगे तो राजगीर के पास एक जगह है सप्तपनी या सप्तपनी के रूप में पहचानते हैं, तो अजातशत्रु ने बुद्ध के लिए वहाँ पे विहार बना के दिया था सर, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे ट्रेडिशंस आपको देखेंगे बुद्ध के साथ। अब देखिए, बुद्ध का जब मृत्यु हुआ ना कुशीनगर में sir, by that time he was already established as one of the biggest yogis in the country, है ना। एक ऐसे व्यक्ति जिनके विचारों को सब लोग मानते थे सर, ठीक है। तो होता क्या है कि उनके जितने भी टीचिंग्स थे, उनकी जो भी व्याख्याएं थी, वो सबको कंपाइल किया गया सर, है ना। और ये कंपाइलेशन के लिए टोटल 4 परिषद होती है, 4 काउंसिल्स will take place, है ना। तो मैं आपको खाली थोड़े बहुत मोटे मोटे तौर के ऊपर buddhism की काउंसिल्स के बारे में बता देता हूँ, तो आपको आइडिया रहेगा सर, ठीक है। पहली काउंसिल होती है 483 BC के आसपास सर, है ना, या मैं कहेंगे कि फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल हम लोग को यहाँ पे मिल जाएगी, पहली परिषद। अजातशत्रु करके जो राजा था उसके द्वारा ये बुलवाई गई थी। कहाँ पे बुलवाई गई थी?
पाटलिपुत्र के राजगीर के अंदर बुलवाई जाती है, पाटलिपुत्र खैर बना नहीं था। और इसमें एक किताब लिखी जाती है विनय पिटाक सर, है ना, और दूसरी लिखी जाती है सुत्त पिटाक सर, ठीक है। उसके बाद over a period of time we see that further evolution of Buddhism will take place, और फिर सेकंड काउंसिल बुलवाई जाएगी सर, है ना। ये जो सेकंड काउंसिल है ना, आपको एक शिशुनाग डायनेस्टी के राजा दिखेंगे, काल अशोक सर, है ना। अशोक नहीं था सर, है ना, काल अशोक था। ये काल अशोक एक्चुअली मगध के ऊपर शिशुनाग डायनेस्टी आती है, उनके साथ जुड़ा हुआ राजा था सर, और उसने यहाँ पे ये वैशाली के अंदर बुलवाई थी sir. Vaishali is a place in Bihar only sir, Magadh वाले रीजन के अंदर ही आपको मिल जाएगी सर, ठीक है। तो सेकंड काउंसिल वहाँ पे बुलाई थी। ये सेकंड काउंसिल में इंपॉर्टेंस ये था कि buddhism में पहली बार संप्रदाय बनता है, सेक्ट्स उभर के आए सर, है ना। और ये सेक्ट्स के अंतर्गत आप देखोगे तो एक सेक्ट उभर के आया जिसका नाम है थेरावादिन, थेरावादिन या स्थवीरावादिन भी कहते हैं। और दूसरा संप्रदाय उभर के आया है जिसका नाम है महासंगिका। ये याद रखेगा, Theravadin and Mahasanghika, they were the two sect that emerge in the second council, है ना। इसमें लिटरेचर ट्रेडिशंस नहीं उभर के आए हैं। उसके बाद थर्ड काउंसिल होता है, अशोक के समय पे होता है सर, है ना। अशोक यहाँ पे पाटलिपुत्र के अंदर तीसरी परिषद को बुलवाएगा सर, ठीक है। और we find कि अशोक यहाँ पाटलिपुत्र के अंदर जब तीसरी काउंसिल बुलाता है तो एक और किताब लिखी जाती है जिसका नाम है अभिधम्म पिटाक। कौन सी किताब है? अभिधम्म पिटाक सर, है ना। तो होता क्या है कि अभिधम्म पिटाक, विनय पिटाक एंड सुत्त पिटाक, ये तीन मिल के आपकी इनफैक्ट पूरी की पूरी बुद्धिस्ट कैनन को दर्शाती है। ये पाली लिटरेचर का पार्ट बन जाता है और इसी को ही त्रिपिटाक कहते हैं। त्रिपिटाक का मतलब है three books of Buddhism sir, ठीक है। अब कहानी ये है कि आफ्टर अशोका, मतलब करीबन 250 के आसपास का ये पीरियड बोला गया है, उसके बाद चौथी परिषद होती है, fourth council will take place. और जो फोर्थ काउंसिल है वो कनिष्क करके राजा बुलवाता है। कौन बुलवाता है? कनिष्क। कहाँ पे बुलाता है? कश्मीर के अंदर, श्रीनगर के पास कुंडलवन करके जगह है सर, ठीक है। और कनिष्क करके राजा जब चौथी काउंसिल बुलवाएगा, when he will be introducing the fourth council of Buddhism, so over a period of time what will happen, this will lead to new formation of Buddhism. एक तो हीनयान करके संप्रदाय उभर के आया, कौन सा संप्रदाय? हीनयान करके संप्रदाय उभर के आया, और दूसरा एक संप्रदाय आपको दिखेगा महायान सर, ठीक है ना। तो ये दोनों के दोनों संप्रदाय इसके बाद उभर के आएंगे। अब हीनयान महायान क्या है, अभी आगे की क्लास के अंदर आता हूँ। अब मुझे आपको ये बताना है कि बुद्ध के टीचिंग्स इनमें से कहाँ कहाँ पे चर्चा में आए। तो बुद्ध के टीचिंग्स एक तो सुत्त पिटाक में आएंगे सर, क्योंकि इसके अंदर पूरी स्टोरीज है। टोटल 15 किताबों का समूह है सुत्त पिटाक। इसमें आपको जातक कथाएं दिखेगी, इसमें अलग अलग प्रकार की वार्ता है जिसमें बुद्ध के टीचिंग्स दिखते हैं। दूसरे यहाँ पे भी बुद्ध के टीचिंग्स आएंगे। अभी धम्म, धम्म का मतलब ही होता है उनके टीचिंग्स, उनकी फिलोसफी सर, है ना। क्योंकि बुद्ध ने अपने जीवन के अंदर जब से लेके उनको एनलाइटनमेंट प्राप्ति हुई थी, कब हुई थी? गया के अंदर सर, ठीक है। तो गया में जब से एनलाइटनमेंट प्राप्ति हुई उसे हम लोग बेसिकली निर्वाण कहते हैं। और उसके बाद सारनाथ चले गए बुद्ध, है ना, पहली बार। सो वो सारनाथ जाते हैं और सबसे पहला सरमन देते हैं सर, है ना। So the first speech was given at Sarnath, है ना, गेटिंग my point. और जब सारनाथ में जाके उन्होंने पहला सरमन दिया तो इसी को ही बेसिकली धम्म चक्र प्रवर्तन के रूप में बोला गया है। क्या कहा गया है? धम्म चक्र प्रवर्तन। मतलब बुद्ध ने अब धम्म का चक्रा बदलने की शुरुआत की है And Buddha has started reforming the society and Buddha has started highlighting the social issues and eventually उसको बदल देंगे ऐसा घोषणा कर रहे हैं। तो उनकी जो सारनाथ की स्पीच है बहुत फेमस है, क्योंकि वो 7 या 5 ब्राह्मण जो उनके साथ पहले गया के अंदर बैठते थे उन्होंने ही उसको पहली बार सुना था और they were very much influenced by the thought and the ideas of Buddha sir. खैर, तो इन सब का बेसिस आपको पता होना चाहिए कि धीरे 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 इसमें से बुद्ध के टीचिंग्स उभर के आए। सारनाथ के अंदर उन्होंने पहली स्पीच दी, उसमें भी उन्होंने अपने टीचिंग्स बताए। उसके बाद ये अभिधम्म पिटाका में कंपाइलेशन हुआ उनके लिटरेचर का, सुत पिटाक के अंदर उनकी टीचिंग्स कंपाइल किए गए और वहाँ से उनके टीचिंग्स उभर के आए सर। ठीक है, तो यहाँ पे बोला गया है कि बुद्ध ने अलग अलग प्रकार के टीचिंग्स दिए थे। उसमें मैंने आपको कल के क्लास के अंदर किसा गौतमी के बारे में बताया था और बताया था कि किसा गौतमी के साथ क्या हुआ है ना, उनके बेटे की मृत्यु हुई और उसके बाद she was very much like no unhappy, क्योंकि ऑब्वियस है कोई भी माता पिता जब संतान का मृत्यु होता है तो कोई भी सुख में थोड़ी जी पाएगा सर। खैर, तो इन सब कंडीशंस के अंतर्गत बुद्ध ने ऐसी भाषा के अंदर उनको समझाया, प्रैक्टिकलिटी दर्शाई और लोगों को कहा कि भाई आप यहाँ से दुख के बाहर निकलिए तो ही आपका उद्धार होगा। अब ये याद रखेगा कि बुद्ध की फिलॉसफी, अब थोड़ी बहुत आपको बातें buddhism के ऊपर और बुद्धिस्ट फिलॉसफी के ऊपर करने की कोशिश करूंगा। याद रखेगा कि buddhism की फिलॉसफी बहुत इंटरेस्टिंग है और बुद्ध कहते हैं कि everything is transient in nature. Transient का मतलब है कि हमेशा चीज़ें बदलती रहती है, एवरीथिंग is constantly changing. ये याद रखेगा, this is very important क्योंकि is the core part of Buddhism. अगर आपका जीवन है, समझ में आ रहा है, और जन्म लिया तब आप छोटे हुआ करते थे, फिर उसके बाद बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए बड़े हुए और बड़े हो गए, एक हद के बाद तो बड़े होंगे नहीं सर, है ना, आपकी हाइट नहीं बढ़ेगी 18-20 साल के बाद, है ना। But eventually what happens, eventually you actually get old, है ना, with the passage of time आपकी उम्र होती रहती है और अल्टीमेटली आपका मृत्यु है सर, है ना। और जैसे ही डेथ होगा तो everything will come to an end, है ना, हर एक चीज़ का अंत हो जाएगा, हर एक चीज़ बदलती रहती है ना। तो there is nothing called as permanency in life. एक चीज़ जीवन में याद रखेगा कि नथिंग is permanent, एक शब्द आता है सर बहुत इंटरेस्टिंगली, और ये शब्द यही बेसिस के ऊपर एस्टेब्लिश किया गया है और कहा गया है कि नथिंग is permanent, कुछ भी परमानेंट नहीं है लाइफ के अंदर, एवरीथिंग कीप्स ऑन चेंजिंग। आप आज की तारीख में देखिए कि कल कहाँ पे थे और आज कब है सर, है ना, परसों कहाँ पे होगे किसको पता नहीं होता, you never know where you will end up at any place. Okay, तो buddhism भी यही कहता है कि everything keeps on changing sir, है ना, गेटिंग my point और नॉट. और खासियत यह है कि buddhism सोल के अंदर नहीं मानता है। अब मैं आपको थोड़ा टेबल बना के दूंगा सो that ये टेबल के बेसिस के ऊपर से इनफैक्ट आपको पूरा का पूरा पिक्चर क्लियर हो जाएगा सर, ठीक है। अब buddhism क्या कहता है, buddhism के अंतर्गत जो बुद्धा के टीचिंग्स है आप समझने की कोशिश करिए, या उसके साथ हम लोग महावीर के टीचिंग्स के साथ कंपेयर करेंगे, या इसके साथ हम लोग वैदिक टीचिंग्स को भी कंपेयर कर सकते हैं। चलिए सर, है ना, जो वैदिक या इसे हम लोग hinduism के रूप में पहचानते हैं आज की तारीख में। खैर hinduism शब्द तो कोई ऐसे डायरेक्टली आया नहीं है, वो तो लेटर पीरियड के अंदर हम लोग हमारे समझने के लिए लगते हैं, वरना तो यहाँ पे शब्द लिखा गया है सनातन धर्म सर, ठीक है। तो आदि काल से चलता हुआ जो धर्म है इसी को ही सनातन कहते हैं। तो हड़प्पा के अंदर भी हमको इसके एविडेंसेस मिलते हैं। वैदिक युग भी जो था या वैदिक धर्म भी था वो भी सनातनी प्रक्रिया का ही एक पार्ट था सर। खैर, तो बुद्ध किन किन चीज़ों के अंदर मानते हैं, किन किन चीज़ों के अंदर नहीं मानते हैं सर, ठीक है। तो बुद्ध के टीचिंग्स के अंतर्गत हर एक चीज़ बोली जाती है कि the whole universe जो है वो ट्रांजिएंट इन नेचर है। ट्रांजिएंट का मतलब क्या है, वो हर एक चीज़ बदलती रहती है सर, ठीक है। अब क्या ये चीज़ इनफैक्ट महावीर मानते हैं, तो महावीर ने इसके ऊपर ज़्यादा टिप्पणी नहीं की है सर, ठीक है। इनफैक्ट वैदिक सभ्यता के अंदर बहुत सारे फिलोसफर्स आपको दिखेंगे जो बोलेंगे कि हाँ कुछ कुछ बदलता रहता है, कुछ कुछ स्टैटिक रहता है सर, ठीक है। अब जैसे आप पकड़ने की कोशिश करोगे तो when we सी षट दर्शन, हम लोग सात the six schools of Indian philosophies देखते हैं, तो उसमें एक फिलोसफर आपको दिखेंगे जिनका नाम था कपिल मुनि सर, है ना। तो कपिल मुनि ने सांख्य दर्शन दिया था। Sankhya is one of the oldest, है ना। तो वो भी यूनिवर्स का क्रिएशन की बात करते हैं और वो कहते हैं कि यूनिवर्स जो है वो बेसिकली पुरुष और प्रकृति के सर्जन के बाद हुआ है, ठीक है। तो अलग प्रकार से आपको इसके अंदर से मिलेगी। बुद्ध कहते हैं कि एवरीथिंग कॉन्स्टेंटली चेंजेस, हर एक चीज़ बदलती रहती है सर, ठीक है। कोई भी एक फॉर्म के अंदर, कोई भी एक शेप के अंदर, कोई भी एक रंग रूप के अंदर नहीं रहेगी सर, सब कुछ बदलता रहता है सर, ठीक है। तो change is the only constant. क्या कहते हैं Buddha? Change is the only constant, हर एक चीज़ बदलती रहती है। अब देखिए बुद्ध के ये टीचिंग्स की सार्थकता देखिए आज के समय के अंदर, इवन आज के तारीख में भी हम लोग क्या होता है कि जैसे कहीं पे स्टैटिक होने की कोशिश करते हैं ना, तो we eventually get stagnation, है ना। आप जब इनफैक्ट है ना पूरी ज़िंदगी को एकदम पूरी तरह से स्टैटिक कर दोगे तो आप इतने स्टैग्नेशन में चले जाओगे, आपका विकास रुक जाएगा, आपको लगेगा सर। गेटिंग my point, है ना, समझे कि नहीं समझे? सो we see that इन सब केसेस के ऊपर से हमको यहाँ पे कॉन्स्टेंटली की बात बुद्ध के द्वारा की गई है सर, ठीक है। दूसरी पॉइंट, बुद्ध इनफैक्ट बहुत सारी चीज़ें कहते हैं। वो कहते हैं कि संसार में आत्मा नाम की चीज़ नहीं है सर, ठीक है। सोल डज not exist, है ना। अब ये बहुत इंटरेस्टिंगली यहाँ पे बात करते हैं। वो कहते हैं कि एवरीथिंग एग्जिस्ट इन वैक्यूम, हर एक चीज़ वैक्यूम में एग्जिस्ट कर रही है, आत्मा का इंपॉर्टेंस नहीं है। वेरेज आप jainism को देखोगे ना महावीर के टीचिंग्स के ऊपर सर, है ना, तो jainism कहते हैं कि सोल पोजेसेस, हर एक चीज के अंदर आत्मा होती है, चाहे एनिमेट ऑब्जेक्ट हो या इनएनिमेट ऑब्जेक्ट हो सर, हर एक चीज के अंदर लाइफ होती है। आपने देखा होगा सर, jainism को हमने पढ़ाया भी था कि jainism कहता है कि everything possesses a life, you can not say कि सोल नहीं है सर, है ना। इनफैक्ट सोल को ही लिबरेट करना है, you are suppose to liberate the soul as well, है ना। पर jainism के सामने buddhism मना करते हैं। बुद्ध कहते हैं कि सोल है ही नहीं सर, तो क्या चीज एग्जिस्ट कर रही है, हमारी ह्यूमन बॉडी क्या एग्जिस्ट कर रही है सर, है ना। तो कोई भी चीज एग्जिस्ट करती है वो वैक्यूम के अंदर एग्जिस्ट करती है, इसी को ही अनंत कहा गया है। क्या कहते हैं? अनंत के रूप में एग्जिस्ट कहते हैं। हम कहते हैं कि अनंत समय अनंत काल तक चलता हुआ इनफैक्ट एक ऐसा काल है जिसकी कोई व्याख्या ही हम लोग नहीं दे सकते। हर एक चीज़ वैक्यूम में एग्जिस्ट करती है। इसी से ही बेसिकली आप देखोगे तो शून्यवाद की थियरी आपको दिखेगी। शून्यवाद पता है कि नहीं पता है आपको सर? ठीक है ना। ये buddhism का बहुत इंटीग्रल पार्ट है सर। ये कहता है कि एवरीथिंग एग्जिस्ट इन वैक्यूम। शून्यवाद के बेसिस के ऊपर आप his holiness Dalai Lama जी को कभी सुनिएगा सर, ठीक है। दलाई लामा के जो टीचिंग्स है या उनकी कभी स्पीच देखोगे तो वो शून्यवाद के ऊपर बहुत अद्भुत बोलता है। एक्चुअली ये शून्यवाद जो है माध्यमिक दर्शन के द्वारा over a period of time ज़्यादा प्रपोगेट किया गया by Buddhist scholar called as Nagarjuna. तो आप मेरे क्लासेस के अंदर आएगा प्लस कोर्सेज के ऊपर, तो मैं शून्यवाद के ऊपर चर्चा करूंगा कि ये क्या कहते हैं, ट्रांजिएंट नेचर ऑफ यूनिवर्स की क्या कहानी है। तो वो कहते हैं सोल एग्जिस्ट नहीं करता, ये कहते हैं सोल एग्जिस्ट करता है, हर एक चीज़ के अंदर जीव होता है। jainism तो कहता है कि हर छोटी से छोटी चीज़ के अंदर जीव होता है, मतलब आप पानी पी रहे हो तो उसमें भी जीव होता है, ज़मीन पे चल रहे हो तो उसमें भी कहीं लाइफ होगी, है ना, आप सांस ले रहे हो तो उसमें भी लाइफ है। इसके लिए आपने ये जो जैन मुनि को देखा होगा ना, ये मुंह के ऊपर एक कपड़ा बांधते हैं, मतलब मास्क हम लोग आज की तारीख में जो बांध रहे हैं ना सर, तो ये मास्किंग का इंपॉर्टेंस आपको jainism में तब दिखता था। और वो लोग सफ़ेद कलर का एक कपड़ा बांधते हैं, उनका इंटेंशन ये है कि ये कपड़ा बांधने से जो भी जीव जंतु हमारे शरीर में प्रवेश ले रहे हैं और फिर काइंड ऑफ है ना वायरसेस होते हैं, बैक्टीरियाज होते हैं, वो मर ना जाए उसका हम लोग ध्यान रख रहे हैं सर, ठीक है। तो इसकी बात करता है। इनफैक्ट आप समझोगे तो वैदिक रिलीजन में भी आपको सोल का एग्जिस्टेंस दिखेगा और ये कहता है कि इसी को ही लिबरेट कराना है सर, ठीक है ना, क्योंकि हम लोग इनफैक्ट है ना इसी के ही माया जाल के अंदर फंसे हुए हैं। तो we find कि in Hinduism and Jainism soul has a very important role. आपके यहाँ पे आत्मा का बहुत इंपॉर्टेंस है, क्योंकि आत्मा को ही छुट्टी करानी है सर। ये माया के अंदर घुरी हुई है। माया का मतलब होती है हमारी डिजायर्स के अंदर हम लोग बहुत सारी मटेरियलिस्टिक कंफर्ट के अंदर जुड़े हुए हैं और इसी के कारण हम लोग का इनफैक्ट है ना मोक्ष नहीं मिल रहा है, हम लोग आगे नहीं जा पा रहे हैं सर, है ना। तो जब तक आप सोल को लिबरेट नहीं कराओगे तब तक कुछ नहीं होगा। पर buddhism क्या कहता है कि सोल एग्जिस्ट ही नहीं करता है। सो बुद्ध के टीचिंग्स के अंदर से आपको ये सब पॉइंट्स पता होना चाहिए। तो according to Buddhist philosophy the world is in transient, इसके लिए शब्द यूज किया गया अनिका। अब आपको पूछेगा कि what do you mean by the word Anika, समझ में आया कि नहीं आया? ये टर्मिनोलॉजी पूछता है आजकल प्रीलिम्स के अंदर, है ना। तो आप में से जो भी बच्चे इस बार या अगले साल की प्रीलिम्स दोगे 2021, 22, 23 जब भी दे रहे हो सर, है ना, ये लेक्चर्स यहाँ पे रहेंगे यूट्यूब के ऊपर, कहीं जाएंगे तो नहीं सर, ठीक है। तो ये जितने भी शब्द है इनकी शब्दावली को याद रखेगा सर, ठीक है। तो they are in the keywords, terminology के रूप में उसको अनिका के रूप में बोला गया है। और वो कहते हैं कि it is soulless, ये अनंत है सर, है ना, आत्मा एग्जिस्ट ही नहीं करती है। There is nothing permanent और एटर्नल इन it, कोई भी चीज़ परमानेंटली नहीं है सर। तो ये पूरा का पूरा संसार है, हम लोग इसको क्या कहेंगे, संसार कहेंगे सर, है ना। दुनिया को क्या कहेंगे, संसार के रूप में कंसिडर करेंगे। तो buddhism ये मानता है, बुद्ध के टीचिंग्स के अंतर्गत आपको ये मानता है और कहते हैं कि कोई भी परमानेंट नहीं, सब कुछ अनंत काल में वैक्यूम में एग्जिस्ट करता है सर, है ना, सब कुछ वैक्यूम में एग्जिस्ट करता है।
या इसी को ही मैं कहूँगा जीरो में एग्जिस्ट करता है, या इसी को ही मैं कहूँगा हिंदी के अंदर शून्य के अंदर एग्जिस्ट कर रहा है सर, ठीक है ना। ये ब्लैक होल थियरी के साथ दर्शाता है। खैर अब मैं जाऊंगा नहीं वो black hole theory of evolution के साथ, क्योंकि साइंस भी यही कहता है कि पृथ्वी का सर्जन कैसे हुआ, how did the earth और the world got created sir, universe का क्रिएशन कैसे हुआ, ब्रह्मांड कैसे बना सर, ब्लैक होल के साथ ही है ना सर। तो buddhism भी घुमा फिरा के तो यही कह रहा है कि हर एक चीज़ इनफैक्ट है ना वैक्यूम में एग्जिस्ट कर रही है, वहां से उद्भव हुई है सर, ठीक है। सो बुद्धा कहता है कि विद this transient world, ये चेंजिंग वर्ल्ड के अंदर sorrow is intrinsic to human existence, जीवन में दुख ही दुख है। मैंने आपको कल के क्लास के अंदर बताया था कि दुख की कहानी क्यों बताते हैं। बुद्ध कहते हैं कि जीवन का सार ही दुख है सर, है ना। और बेसिकली वो बताते हैं कि it is by following the path of moderation between the severe penance and self indulgence that the human being can rise above this worldly troubles. आप जब तक सीवियर पेनेंस करोगे तो भी आपको कभी छुट्टी नहीं मिलेगी, या सेल्फ इंडल्जेंस अपने आप को भोगी बना दोगे तो भी आपको कभी छुट्टी नहीं मिलेगी। आप इनफैक्ट सीवियर पाथ को फॉलो करोगे, जैसे बुद्ध ने किया था, मैंने आपको बताया था कि एक दफ़ा वो इसी के कारण जब उनको बहुत भूख लगती है तो then he drank the whole I would say mug of the kheer that was provided to him by lady sir, है ना। गया के अंदर की ये घटना है। तो कहानी ये दिखेगी कि बुद्ध बताते हैं कि आपको मध्यम मार्ग फॉलो करना है, पाथ ऑफ मॉडरेशन फॉलो करना है, ना इधर जाना है ना उधर जाना है सर, है ना, ना इधर झुकना है ना उधर झुकना है, बीच का रास्ता फॉलो करोगे तो आप दुख से बाहर निकल जाओगे सर, ठीक है। In the earliest form of Buddhism whether or not God existed was irrelevant. अब देखिए ये बहुत इंटरेस्टिंगली बात बताते हैं बुद्ध। बुद्ध के टीचिंग्स के अंतर्गत हमको पता चलेगा कि जनरली वो गॉड के बारे में मतलब भगवान के बारे में कमेंट नहीं करते हैं। वो इनफैक्ट अपनी टीचिंग्स के अंदर लोगों को प्रैक्टिकलिटी समझा रहे थे, और वो इसके कारण वो गॉड को हाँ भी नहीं करते और गॉड को ना भी नहीं करते। अब पूरी की पूरी वैदिक फिलोसफी में एक चर्चा हो रही थी कि भगवान ऐसे दिखते हैं, भगवान ऐसे दिखते हैं। जैसे आप देखोगे वैदिक एज के अंदर तो अर्ली वैदिक पीरियड के अंदर इंद्र को बहुत पूजा जाता था और इंद्र को पर्सोनिफाई किया गया था in the form of thunder. Thunder का मतलब बेसिकली जब बिजली बिजली गदरती है सर, बादल बादल आता है तो एकदम है गड़ड़ बड़ड़ हो जाता है सर, है ना। तो उसके बाद कहा गया था कि देखो इंद्र आ गए हैं सर। या संसार को चलाने वाले वरुण को कहा गया है, Varun is known as a person और a god who is to run the universe. ये पूरी संसार को चलाने का कार्य वरुण कर रहे थे और उनको भी पर्सोनिफाई किया गया। नदियों को पर्सोनिफाई किया, सरस्वती आप देखोगे, सिंधु देखोगे, रवि देखोगे, सतलज देखोगे, सबको पर्सोनिफाई किया गया है, उसको व्यक्तिगत रूप दिया गया है, उसको एक कैरेक्टर दिया गया है कि इनके पास इतनी शक्ति थी ह्यूमन फॉर्म के अंतर्गत सर, ठीक है।
But here in Buddhism Buddha did not said anything about God. इसके लिए buddhism को एग्नोइज्म के रूप में पहचानते हैं। क्या कहते हैं? एग्नोइस्टिक इन नेचर है। एग्नोइस्टिक का मतलब क्या है कि ना ही ये गॉड के एग्जिस्टेंस को एक्सेप्ट करता है, ना ही ये गॉड के एग्जिस्टेंस को डिनाई करता है। इनफैक्ट बुद्ध को काफी लोगों ने उस समय के अंदर चर्चाओं के दौरान पूछा था, सुत्त पिटक के अंदर ये चीजें लिखी गई है कि महाराज भगवान के बारे में जरा बताइए, भगवान एग्जिस्ट करते हैं तो कैसे दिखते हैं? बुद्ध कहते हैं कि भाई भगवान एग्जिस्ट भी करते हैं नहीं करते, हमको वो चर्चा में पढ़ना ही नहीं है। We are not suppose to discuss कि whether God exist और not sir, है ना। We are suppose to live a practical way of life sir, ठीक है। तो गॉड को लेके जब हम लोग बात करेंगे तो buddhism मना करता है सर, या एक्सेप्ट भी नहीं करता है। It neither accept nor reject, इसके लिए उसको एग्नोस्टिक कहते हैं। याद रखेगा कि टीचिंग्स ऑफ बुद्धा के अंदर आपको पूछेगा कि buddhism किसके अंदर मानता है, तो कहते हैं कि इन the earliest forms, मतलब जब बुद्ध अपना टीचिंग्स दे रहे थे, सुत्त पिटक के अंदर जब कंपाइलेशन हो रही थी, तो whether or God exist or not it was irrelevant. Buddha ने इनके ऊपर चर्चा ही नहीं किया। तो बुद्ध ने किसकी चर्चा की? बुद्ध ने फोर नोबल ट्रूथ की चर्चा की। तो मैंने आपको कल के क्लास के अंदर बताया था ना कि जीवन में दुख ही दुख है, और दुख का कारण क्या है? डिजायर्स है। और डिजायर्स को अगर आपको दूर करना है तो दुख को दूर करोगे सर, है ना, तो एक पूरी साइकिल चलती रहेगी। और इसके लिए आपको क्या फॉलो करना है? मिडिल पाथ फॉलो करना है, मध्यम प्रतिपदा फॉलो करना है। समझ में आया कि नहीं आया? अब देखिए मिडिल पाथ का इंपॉर्टेंस देखिए upsc की तैयारी के अंदर कैसे होता है। मेरे पास बहुत से स्टूडेंट्स आते हैं हर साल, मतलब आप पकड़ के चलिए I teach thousands of students every year, thousands में बात कर रहा हूँ सर, है ना, लाखों तो नहीं पर थाउजेंड्स। यूट्यूब के ऊपर तो लाख भी हो जाते होंगे क्योंकि कुछ कुछ वीडियोस 2 लाख 3 लाख 4 लाख तक भी गए हैं सर। चलिए सर ठीक है, 10 लाख भी गए हैं और 20 लाख भी गए हैं। खैर, पर हम आशा रखते हैं कि सीधे स्टूडेंट्स हम लोग 1000 मतलब 10,000, 20, 30, 40, 50,000 तक के स्टूडेंट्स के साथ रीच रही है, जिनको हम लोग सीधा पढ़ाते हैं लाइव क्लासेस में अनअकैडमी। अब उसमें बहुत से स्टूडेंट्स आते हैं जो पहले दिन वो एक एटीट्यूड के साथ आते हैं कि भागी नाकू तोड़ी नाकू भूको करी नाकू, है ना। गुजराती में हम एक डायलॉग बोलते हैं कि भागी नाखी से आओ तो तोड़ी नाखी से, है ना। या हिंदी में डायलॉग बोलते हैं ना मांझी के जैसा, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। हाँ, तो ऐसे कैंडिडेट आते हैं जो पहले दिन ऐसा मुझे टारगेट करके कहते हैं कि मास्टर मैं ना 18 घंटा मेहनत करूंगा। एक कैंडिडेट आके कहता है कि मास्टर मैं 25 घंटा मेहनत करूंगा। मैंने बोला भाई 25 घंटे तो होते भी नहीं है। मतलब उसका जज्बा ऐसा था कि वो कहता है कि सर मैं एक्सट्रीम हार्डवर्क करके upsc को 6 महीने के अंदर या 1 साल में निपटा दूंगा। मैंने बोला ये निपटाने वाली परीक्षा नहीं है। आप जब पहले दिन 18-20 घंटा मेहनत कर दोगे, मैं तो कहूँ कुर्सी के ऊपर बैठ दोगे, दूसरे दिन आपका है ना कमर दर्द होना शुरू हो जाएगा, तीसरे दिन आपका सर दर्द होना शुरू हो जाएगा, और चौथे दिन आप है ना वो किताब को रख दोगे। समझ में आ रहा है आपको? मिडिल पाथ का रेलेवेंस आप देखिए सर, है ना।
आपकी डिजायर्स ऐसी है कि आप कलेक्टर बनिए और कलेक्टर बनने के चक्कर में आप अपने आप को दुखी कर रहे हो। आपको ना पता है तो बताता हूँ। और वो कैंडिडेट आया था मेरे पास, तो कैंडिडेट नया नया आया, वो मुझे पूछता है कि सर कितना घंटा हमको पढ़ाई करनी चाहिए, how long we should study. तो मैंने कहा कि देखिए जितना ह्यूमनली पॉसिबल है, जितना दिमाग में सेचुरेशन नहीं होता है उतना स्टडी करना चाहिए। It depends on the capacity and what type of work you are doing. मतलब आप जॉब के साथ कर रहे हो तो आपको कम टाइम मिलेगा, बिना जॉब के साथ कर रहे हो तो on an average 8 to 10 hours a day consistency के साथ करोगे तो अच्छी से तैयारी हो पाएगी। बट 10 घंटे से ज़्यादा थोड़ा टफ हो जाता है, क्योंकि आप सुबह 8 बजे से शुरू करो साइकिल, 8 से 10 पहला एक सेशन पढ़ो, है ना, क्लास कर रहे हो तो कहीं ऑनलाइन क्लास में ज्वाइन कर रहे हो, उसके बाद आपको सेल्फ स्टडी करनी है, खाना पीना है, आपकी दूसरे दैनिक जो भी डेली एक्टिविटीज़ है वो निपटानी है, बीच में ब्रेक लोगे एक दो दफ़ा सर, है ना, लंच का थोड़ा रेस्ट भी ले लोगे, क्योंकि अर्ली मॉर्निंग से पढ़ना शुरू किया तो it will be very tough. अब आप इसको 16 घंटा पढ़ दोगे तो क्या होगा, आप एक्सट्रीमिटीज़ के ऊपर चले जाओगे ना। इवेंचुअली आप जीवन में जितना भी एक्सट्रीम कर रहे हो ना sir, when you are doing severe penance, even in the case of UPSC, when you are doing severe penance in the case of UPSC, you won't get the results. आपको वो रिजल्ट्स कभी नहीं मिलेंगे सर, क्योंकि इतना एक्सट्रीम वे के अंदर तैयारी करने का मतलब क्या है सर? इससे अच्छा मिडिल पाथ फॉलो करिए। मिडिल पाथ क्या होगा सर, मैंने आपको अभी बताया, वैसा पाथ जहां पे आप ऑन एन एवरेज 8-10 घंटा कंसिस्टेंटली तैयारी कर सकते हो। अब कुछ लोग सेल्फ इंडल्जेंस में ही बिजी रहते हैं। सेल्फ इंडल्जेंस का मतलब क्या है कि कहते तो है कि सर हम सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, they will say that sir we are preparing for civil services, but they are actually not preparing for civil services. एक लोग ऐसे हैं जो 16-18 घंटा तैयारी करते हैं, वो भी मेरे हिसाब से फ्यूटाइल नहीं है, फ्यूटाइल ही है, क्योंकि आपकी एनर्जी कम हो जाएगी 2-4 दिन के बाद, हफ्ता 10 दिन के बाद, 15 दिन के बाद आप सेचुरेट हो जाओगे, क्योंकि डेली 16 घंटा 18 घंटा पढ़ना नामुमकिन होता है। वो कभी एग्जाम के पहले रिवीजन के समय पे या थोड़ी एनर्जी रहती है तो आप कुछ पुश कर देते हो, बट एक हद के बाद वो नहीं कर पाओगे, है ना। It's practically very tough to follow that. समझे कि नहीं समझे, गेटिंग my point. तो कहानी क्या है, कहानी ये चलती है कि बुद्ध का मिडिल पाथ upsc की तैयारी में उतना ही रेलेवेंस है कि जब तैयारी करो तो वो ध्यान देके करो कि अगर आपको लंबी पढ़ाई करनी है तो धीरे धीरे करिए और मध्यम मार्ग को अपनाइए सर, ठीक है। एक्सट्रीम वे के अंदर मत जाइएगा कभी भी सर, समझे कि नहीं समझे, गेटिंग my point. इसी तौर के ऊपर जैसे बुद्ध ने कहा था कि गॉड एग्जिस्ट करते हैं कि नहीं करते हैं, वैसे upsc वाले भी बहुत सारे चर्चा विचारणा के अंदर चले जाते हैं, फ्यूटाइल डिस्कशंस करते रहते हैं। आप देखिएगा कि many of the UPSC candidates they are involve into futile discussions. अभी आप जैसे देखोगे तो मेरे क्लास की कमेंट सेक्शन के अंदर काफ़ी बच्चे होंगे जो फ्यूटाइल डिस्कशन करते रहेंगे कि दुनिया ऐसे चलती है, महावीर के मदर का नाम ये था, बुद्ध के मदर का नाम ये था। अरे भाई, वो सब डिस्कशन के ऊपर से प्रश्न नहीं आएंगे। प्रश्न आपको वहां से आएंगे कि आप इनफैक्ट buddhism को कैसे परसीव कर रहे हो आज के तारीख में और बुद्ध के टीचिंग्स की फिलोसफी का बेसिस क्या बनता है।
समझे कि नहीं समझे? Getting my point? तो फ्यूटाइल डिस्कशन से दूर रहिए। बुद्ध ने काफ़ी सारे लोगों को इसके लिए प्रैक्टिकल लर्निंग दिया। प्रैक्टिकल लर्निंग का मतलब क्या है कि आप, जैसे किसा गौतमी की बात की थी मैंने कल के क्लास के अंदर, उसको मृत्यु का एहसास करवाना था। Buddha wanted her to accept the reality of death, but Kisa Gautami मानने की तैयार नहीं थी। इसके लिए उसको भटका दिया, बोले जाओ गांव के अंदर कटोरी लेके घूमते रहो, राई का दाना लेके आएगा वही घर से जहाँ किसी का मृत्यु ना हुआ हो। एंड किसा गौतमी को समझ में आ गया कि रियलिटी है मृत्यु की सर, है ना। यहाँ पे upsc में भी प्रैक्टिकल लर्निंग करनी है, कोई सब्जेक्ट के ऊपर पीएचडी करने की आवश्यकता नहीं है, बट आपको उसको प्रैक्टिकल वे ऑफ लाइफ के साथ देखना है सर। गेटिंग my point? समझे कि नहीं समझे? इनफैक्ट आप देखिए, UPSC does not wants you become an academician. UPSC आपको एकेडमिशियन नहीं बनवाना चाहता है, ना ही आपसे कोई PhD scholar type of knowledge accept करता है। क्योंकि अगर एकेडमिक पर्सपेक्टिव से upsc को तैयारी करवानी होती तो जितने भी टीचर्स हैं वो सब के सब कलेक्टर बन गए होते। टीचर्स का मतलब वो नहीं बता रहा हूँ कि हमारे जैसे टीचर्स, मतलब जो यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहे हैं, जो जिन्होंने डबल JRF लिया है या PhD की हुई है, है ना, MPhil किया हुआ है, वैसे लोग जो स्कॉलर्स है, ऑथर्स है, जो रिसर्च कर रहे हैं सर। Getting my point? तो एक चीज़ आप क्लियर रखिएगा, you keep this thing in your mind कि never go into extremities of life. आप पढ़ाई के वक्त भी जब तैयारी कर रहे हो तो you need to make sure कि आप लिमिटेड सोर्सेज को मैक्सिमम टाइम रिवाइज करिए। और बुद्ध ने कहा था मिडिल पाथ अपनाओ, ये रहा है मिडिल पाथ, यही मिडिल पाथ को आपको अपनाना है even in your preparation sir, ठीक है। तो बुद्ध इनफैक्ट हमेशा एक्सट्रीमिटीज को जनरली अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो डिनाई करते थे। अब वो कहते थे कि एक्सट्रीम करने की आवश्यकता नहीं है, आप एक्सट्रीम ट्रेडिशंस की तरफ जाओगे तो कोई मतलब नहीं होगा सर, ठीक है। गॉड को लेके बुद्ध की क्या कहानी है? बुद्ध गॉड को लेके कहते हैं कि हाँ भी है नहीं है, इसकी चर्चा ही नहीं करेंगे, will not discuss on that. इसके लिए buddhism गॉड को एग्नोस्टिक वे के अंदर मानता है। वेरएस jainism को पूछा गया और महावीर को पूछा गया कि भगवान एग्जिस्ट करते हैं कि नहीं करते, तो based on the teachings of Mahavir they accepted that God do exist, भगवान एग्जिस्ट करते हैं, but Tirthankar is the ultimate reality. मतलब in the hierarchy of the gods, अगर भगवान की हायरार्की में देखा जाएगा तो तीर्थंकार सबसे ऊपर आएगा, याद रखेगा, Tirthankar is the ultimate reality and the god comes below that. Gods उनके नीचे आते हैं सर, ठीक है, जितने भी भगवान हैं उनके नीचे आएंगे, तीर्थंकार सबसे मुख्य है, तीर्थंकार के आधारित ही सब कुछ चलेगा। अब महावीर के पहले भी तीर्थंकार हो गए, पार्श्वनाथ हो गए, नेमीनाथ हो गए, श्रेयांश हो गए, ऋषभ हो गए सर। ऋषभ सबसे पहले तीर्थंकार थे, ऋषभ देव के रूप में उनको पहचानते हैं सर। Getting my point? तो ये कहता है कि गॉड एग्जिस्ट करते हैं। यस, jainism अगर आपको पूछेगा कि it exist, yes it exist, कि गॉड एग्जिस्ट करते हैं। वैदिक रिलीजन में क्या गॉड एग्जिस्ट करता है? Yes, they accept and God has multiple forms and gods आकार भी होता है, निराकार भी होता है सर, ठीक है ना। तो गॉड की कहानी क्या है? गॉड कभी कभी सगुण दिखेंगे, सगुण का मतलब है कि एक फॉर्म के अंदर दिखते हैं, एक मूर्ति के अंदर दिखते हैं, एक शेप में दिखते हैं। कभी कभी आपको निर्गुण दिखेंगे। निर्गुण का मतलब है निराकार, निस प्लस आकार सर, है ना। तो आप जब भगवत गीता को देखोगे तो उसमें गॉड की व्याख्या दी गई है, जैसे कृष्ण की जो पूरी की पूरी टीचिंग से उसके अंदर से आपको आएगी, जहां बोलते हैं कि मैं एक आकार के रूप में भी हूँ, मैं निराकार के रूप में भी हूँ। I am in the form of a image, I am in the form, मेरी एक मूर्ति भी है, मेरी एक आकृति भी है और मैं निराकार भी हूँ। वैसे ही वैदिक एज के अंदर भी आपको दिखेगा। वैदिक एज में इंद्र को इनफैक्ट जिस तरह से पूजा जाता था, वो कैसे पूजा जाता था sir? Getting my point और not? So we come to know कि Indra was worshipped in the form of निराकार, उनको बेसिकली थंडर के रूप में कहा गया। And over a period time Vishnu, Rudra, इन सब की मूर्तियां बनती है सर, ठीक है। तो वैसे ही कंडीशन है hinduism में गॉड को एग्जिस्ट किया गया है और इनफैक्ट hinduism में वन गॉड का कंसेप्ट आपको नहीं दिखेगा सर, ठीक है। आपको पता चलेगा कि मैनी गॉड्स का कंसेप्ट आपको दिखा है। मैनी गॉड्स मतलब एक से ज़्यादा भगवान का कंसेप्ट। इनफैक्ट इसी को ही वैदिक पीरियड के अंदर बोला गया है नेचुरलिस्टिक पॉलीथीज्म। ये शब्द याद रखेगा सर, है ना। नेचर बेस्ड फोर्सेस को वर्शिप करना और एक से ज़्यादा ईश्वर को वर्शिप करना, ultimately leading to one reality, that is one god. इसी को ही बेसिकली आप देखोगे तो कैंथोथीज्म के रूप में बोला गया है या कैनोथीज्म के रूप में बोला गया है, हिनोथीज्म के रूप में बोला गया है। मैक्स म्यूलर करके एक जर्मन इंडोलॉजिस्ट है, खैर उसकी रिसर्च के अंदर काफ़ी सारे फ्लॉज एंड बायसेस है, बट उसने जब हिंदू गॉड्स को, हिंदू डिटीज़ को स्टडी किया, वैदिक समाज को देखा, तो उसने गॉड के एग्जिस्टेंस को स्वीकारा सर, ठीक है। jainism स्वीकारता है, hinduism तो स्वीकारता ही है, भगवान अलग अलग वैदिक सभ्यता, वैदिक मतलब बेसिकली hinduism के साथ हम लोग बोल रहे हैं। buddhism गॉड को एग्नोस्टिक वे के अंदर मनाता है सर, ठीक है। Getting my point. तो एक चीज़ आपकी यहाँ पे डिफरेंशिएट होगी। तीसरी point, extremities are required sir, है ना। बुद्ध का रास्ता था वो कौन सा था? मिडिल पाथ हुआ करता था। मिडिल पाथ का मतलब क्या है कि अगर आपको यहाँ पे इनफैक्ट है ना निर्वाण प्राप्ति करनी है तो मध्यम प्रतिपदा रखिए, कोई भी चीज़ अतिशयोक्ति में ना करिए। वेरेस जैन ट्रेडिशंस क्या बताते हैं कि extreme way of life is important. Extremities का मतलब क्या है कि आप जब तक संसार नहीं त्यागोगे, आप जब तक 5 व्रत नहीं लोगे, तब तक आपको कभी भी इनफैक्ट है ना एनलाइटनमेंट, जिसे हम लोग कैवल्य के रूप में पहचानते हैं, वो अचीव नहीं हो पाएगा। Till the time you will not renounce the world, till the time you will not do the 5 व्रत, अपरिग्रह, मटेरियलिस्टिक पोजीशंस को छोड़ दो, अहिंसा जिसके अंतर्गत आप कह रहे हो कि कोई भी प्रकार की इनफैक्ट है ना वायलेंट एक्टिविटीज के अंदर पार्टिसिपेट नहीं करोगे, असत्य, झूठ नहीं बोलोगे, अस्तेय, चोरी और ब्रह्मचर्य सर।
ये 5 व्रत और अपने आप को पीनन्स, एक्सट्रीम पीनन्स, तपस्या करनी पड़ेगी, संसार छोड़ना पड़ेगा, अपने कपड़े छोड़ देने पड़ेंगे, शरीर के अंदर जो बाल है वो भी उतारने पड़ेंगे और वो खींच खींच के उतारेंगे। क्यों? क्योंकि आपका कर्म आपको पनिश करता है। jainism मानता है, buddhism मानता है और hinduism भी मानता है। मैं आता हूँ उसके ऊपर से, ठीक है। तो ये एक्सट्रीम वे ऑफ लाइफ को सपोर्ट करता है, वेरस बुद्ध कभी भी एक्सट्रीम वे ऑफ लाइफ को सपोर्ट नहीं करते हैं। अब जब हम लोग वैदिक रिलीजन को देखेंगे तो वैदिक रिलीजन भी it's a mixture of extremities and middle path. मैं क्यों बता रहा हूँ sir, extremities and middle path का मिक्सचर आपको दिखेगा, क्योंकि जो वैदिक सभ्यता के अंदर ट्रेडिशंस डेवलप हुए, जितने भी परंपराएं बन के आई, उसमें कुछ कुछ परंपरा ऐसी थी जो मध्यम मार्ग की हुआ करती थी, कुछ कुछ परंपरा ऐसी थी जो over a period of time Hinduism के अंदर थोड़ी बहुत एक्सट्रीमिज्म किसकी तरफ चली गई। जैसे लोग अघोरी बन जाते हैं, hinduism का ही पार्ट है ना, आपने देखा होगा Naga Baba, you might be aware about the communities, ये जूना अखाड़े से बिलोंग करते हैं और जब ये कुंभ के मेले होते हैं तो you will find naked saints, है ना, तो थोड़ी एक्सट्रीम वे ऑफ लाइफ हो जाती है सर। और यहाँ पे ही आपको कुछ साधु संत दिखेंगे, आपको संत समाज के लोग दिखेंगे जो मिडिल पाथ भी फॉलो कर रहे हैं। तो Hinduism is a mixture of both the philosophies. वो एक्सट्रीमिज्म कुछ कुछ संप्रदाय ऐसे है, क्योंकि hinduism में कोई एक व्याख्या नहीं है, एक संघ नहीं है सर, ठीक है। तो अलग अलग संप्रदाय उभर के आए हैं, अलग अलग सेक्ट्स उभर के आए हैं। तो ये संप्रदायों के अंदर कुछ कुछ एक्सट्रीमिटीज़ की तरफ जाते हैं, थोड़ा बॉडी को, अपने बॉडी को पनिश करना सर, है ना, खाने पीने से त्याग देना। आपने देखा होगा लोग इतनी सारी तपस्या साधना करते हैं तो they even stop eating as well sir, है ना। तो इतनी ध्यान योग में मतलब कितनी आप अपने आप को पीनन्स के रूप में, तप के रूप में इनफैक्ट, है ना, पनिश कर रहे हो, तो वो आपकी hinduism ट्रेडिशंस के अंदर आपको दिखेगी सर, ठीक है। तो एक ये भी इसके अंदर का एक इंटरेस्टिंग पार्ट टीचिंग्स के अंदर बुद्ध बताते हैं कि बुद्ध के टीचिंग्स में आपको बहुत सारी इंटरेस्टिंग कहानी आपको मिलती रहेगी सर, ठीक है। सो बुद्ध कहते हैं कि social world is the main creation of the humans rather than of the divine origin. मतलब हम लोग जो आज सामाजिक रूप से रीत रिवाज देख रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल वर्ण प्रथा है, ये वर्ण प्रथा के अंतर्गत जो भी चीज़ें चल रही है वो ह्यूमंस ने बनाई है सर, ये कोई भगवान ने या कोई दैवीय अवतार के द्वारा नहीं बनाया गया है। Getting my point और नॉट, है ना। तो इससे हमको दो चीज़ समझ में आ रही है कि बुद्ध के टीचिंग्स में उन्होंने जो वर्ण हायरार्की जो थी उसको सामाजिक रूप से हाईलाइट करने की कोशिश की है। अब ये चीज़ याद रखेगा सर, है ना, कि वर्ण प्रथा मतलब ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र सर, ठीक है, इनके पूरे के पूरे जो ट्रेडिशंस डेवलप हो रहे थे लेटर वैदिक पीरियड से डेवलप होने शुरू हुए, सोशल इश्यूज क्रिएट हुए, उसके कारण प्रश्न भी होंगे। इनफैक्ट लेटर वैदिक पीरियड में जो ऋग्वेद है, ऋग्वेद के अंदर एक 10वां मंडल ऐड होगा पुरुष सूक्त, तो पुरुष सूक्त के अंदर उसकी मेंशन भी की गई है। So what is happening over here, कि जब हम लोग ये टेबल याद रखेगा बाय the way, है ना, ये टेबल से क्वेश्चन बहुत सारे बनते रहेंगे आपके सर, ठीक है। तो इसी के अंतर्गत हम लोग को एक पांचवा पॉइंट लिख सकते हैं कि सोसाइटी में ये वर्ण हायरार्की को थोड़ा बहुत प्रश्न करते हैं सर, है ना, पर ये चीज़ याद रखेगा कि वर्ण हायरार्की को कभी कंडेम नहीं करेंगे सर, ठीक है। इनफैक्ट जब हम लोग महावीर की बात करेंगे तो ये वर्ण सिस्टम को इनफैक्ट रिजेक्ट करते हैं, वो प्रश्न भी कर देते हैं, वो कहते हैं कि ये गलत है। वेरस वैदिक पीरियड में वर्ण hierarchy was a important part and Vedic religion में भी वर्ण हायरार्की का इंपॉर्टेंस था, तो वर्ण सिस्टम में बिलीव रखने का कार्य आपको यहाँ पे दिख जाएगा, जो थोड़ा इसको डिफर करता है from the traditional religion sir, ठीक है। इन तीनों के अंदर एक कॉमननेस आपको दिखेगी, वो है कर्म के बारे में सर, ठीक है। इनफैक्ट वो बुद्ध हो गए, महावीर हो गए या वैदिक सभ्यता हो गई, सब के अंदर एक कॉमननेस आपको दिखेगी, वो है कर्म। Every philosophy believes into the idea of karma, ये याद रखिएगा सर, है ना। ये कहता है कि karma is the ultimate liberator for life. Buddha भी कह के गए थे कि भाई कर्म जो है वही आपको आगे लेके जाएगा। इसके लिए बुद्ध ने कहा है निष्काम कर्म करो, कर्म करते रहो, फल की आशा मत रखो। जो वैदिक सभ्यता के अंदर या hinduism में भी हम लोग मानते हैं, भगवत गीता में भी यही लिखा गया है सर, ठीक है। महावीर के टीचिंग्स को देखोगे तो वो भी कहेंगे कि कर्म को मानो सर, है ना, क्योंकि कर्म ही आपको लेके चलेंगे। आप जब ये 5 व्रत लेते हो तो आप अल्टीमेटली गुड कर्म कर रहे हो सर, अच्छा कर्म कर रहे हो, और अच्छा कर्म करोगे तो you will be liberated from the cycles of rebirth, पुनर्जन्म का कंसेप्ट। इनफैक्ट याद रखेगा कि in 3 of the philosophies rebirth concept takes place, पुनर्जन्म के अंदर मानते हैं। buddhism भी मानता है क्योंकि हम लोग इनफैक्ट खराब कर्म करते हैं, हमारा पुनर्जन्म होता रहता है, एक रूप से दूसरे रूप में आते रहेंगे और फिर यहाँ पे दुखी होते रहेंगे सर, ठीक है। महावीर भी कहते हैं कि जब तक हमारा सोल प्योरीफाई नहीं होता by doing the good karma, will keep on having rebirth, हमारे पुनर्जन्म होते रहेंगे। और hinduism के अंदर तो रीबर्थ की एक पूरी लंबी ट्रेडिशंस दिखती है, एक जन्म, दूसरा जन्म, तीसरा जन्म, कितने सारे जन्म हो रहे हैं सर। इवन गॉड्स के भी कितने सारे इनकारनेशंस हैं। आप विष्णु देखिए सर, विष्णु के इतने सारे अवतार क्यों आए हैं? Why Vishnu has so much of incarnations, इनके अवतार क्यों? It's an example of rebirth है ना, एक रूप से नहीं तो दूसरे रूप में, दूसरे रूप से नहीं तो तीसरे रूप में, क्योंकि hinduism के अंदर भगवान जो है सगुण और निर्गुण दोनों रूप में दिखते हैं, कभी आकार वाले दिखते हैं, कभी निराकार दिखते हैं। जिसे नानक निराकार कहते हैं उसी को ही शंकराचार्य या मैं कहूँगा कि क्या कहते हैं अपने रामानुजाचार्य बेसिकली विष्णु के रूप में कहेंगे सर, ठीक है। नानक 15th century में हो गए और नानक जी ने भगवान को निराकार कहा था as a part of the Sanatani traditions. और करीबन 10th century या 11th century के ट्रांजिशन पीरियड के बाद आपको दिखेंगे रामानुजाचार्य मिलेंगे, वो कहते हैं कि जो अल्टीमेट रियलिटी है गॉड है वो कौन है? सगुण है, एक आकार वाले विष्णु जी है सर, ठीक है। तो सबके अपने अपने विचारधारा है, पर रीबर्थ के कंसेप्ट के अंदर मानेगी।
तो जो कॉमन है, common between Buddhism, Mahavir and Buddhism, Jainism and Hinduism, उसमें कर्म का सिद्धांत, रीबर्थ का सिद्धांत दिखेगा। ये दोनों के दोनों कॉमन आपको यहाँ पे दिखेंगे। jainism डायरेक्टली ये कभी नहीं कहता है कि हर एक चीज़ के अंदर ट्रांजिएंट होता है, चेंज को इनडायरेक्टली परस्यू करता है। सोल को नहीं मानता है, buddhism सोल को नहीं मानेगा, jainism मानेगा, hinduism भी सोल को मानता रहता है। वर्ण प्रथा को लेके बुद्ध कहते हैं कि ये ह्यूमंस ने बनाया था, jainism उसको कंडेम करता है। वैदिक सभ्यता के अंदर वर्ण सिस्टम को स्वीकारा गया है। उसके साथ गॉड के बारे में इनफैक्ट है ना buddhism मना करता है या एग्नोस्टिक रहता है, वो हाँ भी नहीं कहता ना भी नहीं कहता है सर, है ना। ये शब्द याद रखेगा, एग्नोइज्म सर, है ना। एथिज्म का मतलब होता है ना कहना। उसमें कुछ कुछ किताबों में लिखा गया है कि Jainism in atheistic in nature sir. Atheistic का मतलब है डिनाई करना। यार jainism 100% एथिस्टिक नहीं था, याद रखेगा सर, ठीक है ना। तो आपको क्या दिख रहा है कि यहाँ पे ये गुण कर्म का कंसेप्ट दिखेगा जो कर्म के अंदर मानते हैं। बुद्ध मिडिल पाथ के अंदर सजेस्ट करेंगे, jainism कहेंगे कि no, extremities should be followed. Hinduism या वैदिक सभ्यता के अंतर्गत आपको एक्सट्रीमिज्म प्लस मिडिल पाथ का मिक्सचर देखने को मिलता रहता है और यहाँ पे एक से ज़्यादा भगवानों को माना गया है। वेरएज़ jainism के अंतर्गत तीर्थंकार का इंपॉर्टेंस सबसे है और उसके नीचे भगवान आपको मिल जाएंगे सर, ठीक है। तो एक पूरा चार्ट है regarding the three different philosophies that existed in the ancient India और वो उस टाइम पे एग्जिस्ट किया करती थी, उसकी पूरी बात मैंने आपको समझाने की कोशिश की है सर, ठीक है ना। तो घुमा फिरा के क्या क्या चीज़ें मिल रही है। बुद्ध कहते हैं कि he advise the kings and the Grihapati. Grihapati का मतलब है फैमिली का जो हेड हुआ करता था, लैंडलॉर्ड हुआ करता था लेटर वैदिक पीरियड के अंदर, to be human and ethical. Individual effort was expected to transform the social relations. व्यक्तिगत रूप से ही बदलाव करने की आवश्यकता है। जब तक व्यक्तिगत रूप से बदलाव नहीं करोगे तब तक समाज के अंदर बदलाव नहीं होगा सर, ठीक है। अब इंडिविजुअल एफर्ट्स का मतलब क्या है सर? इवेंचुअली आपको कोई एक्सटर्नल एफर्ट्स या एक्सटर्नल कर्मकांड करने की आवश्यकता नहीं है सर, ठीक है। अब देखिए यहाँ से एक प्रश्न आएगा रिचुअल्स के अंतर्गत सर, ठीक है। रिचुअल्स का मतलब क्या है कि जो अलग अलग प्रकार के कर्मकांड हो रहे थे लेटर वैदिक पीरियड में, उसको मानता है कि नहीं मानता है। तो buddhism बेसिकली रिचुअल्स को डिनाई करता है। buddhism कहता है कि रिचुअल से कुछ नहीं होगा सर, है ना, व्यक्ति को एफर्ट करना पड़ेगा। Individual efforts are required to have enlightenment, क्योंकि बुद्ध ने खुद व्यक्तिगत यहाँ पे मेहनत की थी। इनफैक्ट है ना, upsc के कैंडिडेट्स को भी मैं यही बनना के कोशिश करने की, समझाने की कोशिश करूंगा। upsc के कैंडिडेट्स भी कभी कभी है ना बाहर की ताकतों के पास चले जाते हैं। अब फॉर्म भरने से पहले मुहूर्त निकालेंगे कि भाई आज मुहूर्त कैसा है, बहुत बढ़िया मुहूर्त है, बोले फॉर्म भर दे कि ना भर दे सर, ठीक है। देखिए आप पकड़ने की कोशिश करिए, आपके जितने भी ग्रह स्टार्स, अगर आप एस्ट्रोनॉमी के अंदर मानते हैं, एस्ट्रोलॉजी के अंदर भी मानते हैं, वो तभी एक्टिव होंगे जब आप मेहनत करोगे सर, ठीक है। आप ऐसा सोचोगे कि मैंने एक अच्छा मुहूर्त दे के फॉर्म भरा है और इवेंचुअली मैं एग्जाम पास हो जाऊंगा, वो नहीं होगा। व्यक्तिगत प्रयत्न करने पड़ेंगे सर, है ना।
आप कहोगे कि मैं कहीं पे मंदिर जाऊंगा, मस्जिद चला जाऊंगा, मैं चर्च में चला जाऊंगा, अपना जो भी धर्म है, और वहाँ पे भगवान जी को प्रार्थना करूंगा, ईश्वर अल्लाह को प्रार्थना करूंगा और मैं एग्जाम क्लियर कर दूंगा, नहीं हो पाएगा सर, ठीक है। बुद्ध उसी को ही कहते हैं। बुद्ध कहते हैं कि एक्सटर्नल एफर्ट से कुछ नहीं होगा। आप बाहरी जो विचार है, बाहरी बेसिकली जो बेसिस है, एक्सटर्नल साइड, उससे कुछ नहीं होगा, आपको इंडिविजुअल एफर्ट्स में करने की आवश्यकता है सर, ठीक है। सो we see that ये कहते हैं कि एक्सटर्नल एफर्ट्स मत लगाइए। अगर आपको निर्वाण प्राप्ति करनी है, अगर आपको एनलाइटनमेंट चाहिए, तो एक्सटर्नल एफर्ट्स नहीं, आपको इंडिविजुअली कुछ करना पड़ेगा, व्यक्तिगत रूप में। सेल्फलेस एक्शन की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? सेल्फलेस एक्शन के बारे में बात कर रहे हैं सर। और बुद्ध बताते हैं कि हमको सेल्फलेस, निष्काम कर्म करना चाहिए सर, ठीक है। jainism के अंतर्गत भी आपको रिचुअल्स को डिनाई करता है। वो भी कहता है कि रिचुअल्स करने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि रिचुअल्स करोगे तो ये कर्मकांड हो जाएगा। तो इसके कारण आप देखोगे तो वेद है या वैदिक सभ्यता के अंतर्गत जो वेद का कल्चर है उसको ये लोग काफी लोग खंडन भी कर देते हैं सर, ठीक है। वेरस वैदिक पीरियड के अंदर और उसके बाद जब hinduism का डेवलपमेंट हुआ तो इसमें रिचुअल्स का भी इंपॉर्टेंस दिखता है, उसमें इंडिविजुअल एफर्ट्स को भी हाईलाइट किया गया है। इसमें एक चीज़ और ऐड की गई है, वो है नॉलेज, कि भाई आपको ज्ञान मार्ग की तरफ जाना पड़ेगा, क्योंकि उपनिषद के बारे में आपने पढ़ा होगा, उपनिषद के बारे में हमने आपको थोड़ा बहुत पिछले क्लास के अंदर बताया था। चंडोग्य उपनिषद है, तैतरीय उपनिषद है, है ना, श्वेतशार उपनिषद है, ये सब बेसिकली बृहदरण्य का है सर, है ना, they are part of the Samaveda. तो यजुर्वेद, सामवेद सर, है ना, बहुत सारे उपनिषद आपको दिखेंगे ऋग्वेद के अंदर से। उन सब के अंदर इसकी बहुत बात की गई, इंडिविजुअल एफर्ट्स और नॉलेज, ज्ञान मार्ग की तरफ जाना चाहिए सर, ठीक है। बुद्ध भी कहते हैं कि individual agency and righteous actions, आप अपने कार्य, अपने कर्म अच्छे करिए सर, है ना, समझे कि नहीं समझे। Means to escape from the cycle of rebirth and attain self realization and nirvana. Nirvana का मतलब आप अपने आप को मोक्ष की तरफ लेके जाते हो। Literally extinguishing the ego and desire, thus end the cycle of suffering for those who have renounced the world. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हमको यहाँ पे मिलेगी। बुद्ध क्या कहते हैं? बुद्ध कहते हैं व्यक्तिगत प्रयत्न करो, ये दुख के चक्रव्यूह से बाहर निकलना है और पुनर्जन्म के चक्रव्यूह से बाहर निकलना है। पुनर्जन्म के चक्रव्यूह से क्यों? क्योंकि आप जितने डिजायर रखोगे उतना दुखी होगा, और जितना दुखी होगा आपका जन्म होता रहेगा, आप कभी बाहर नहीं निकल पाओगे। तो जिस दिन आप व्यक्तिगत प्रयत्न करोगे, सेल्फ रियलाइजेशन आपको होगी सर, है ना, इंडिविजुअल वे के अंदर सर, है ना, अपने कार्य अच्छे रखोगे, तो एक दिन ऐसा आएगा जब आपको सेल्फ रियलाइजेशन, जैसे बुद्ध को हुआ था, पर उसके लिए बुद्ध ने रास्ता चुना था और उनको ये रास्ते चुनने के लिए अपने टीचर्स ने बहुत हेल्प किया था। और वो टीचर्स कौन थे? रामपुत्र थे, और वही टीचर्स थे मैंने आपको बताया Alara Kalama sir. Getting my point और नॉट? तो बुद्ध ज़रूर से कहते हैं कि सेल्फ रियलाइजेशन होने के लिए आपको खुद मेहनत करनी पड़ेगी। upsc पास करने के लिए भी आपको खुद की मेहनत करनी पड़ेगी।
एक टीचर के रूप में हम कभी ये क्लेम नहीं करेंगे कि हम पास करवाएंगे, हम ये जरूर से कहेंगे कि हम आपको दिशा देंगे। Will definitely से, जैसे बुद्ध को दिशा दी गई थी अलारा कर्म के द्वारा कि बेटा मेडिटेट कैसे करना है, रामपुत्र के द्वारा जहाँ पे बुद्ध को बेसिक फिलोसफी ऑफ लाइफ समझाई गई थी, तो उनको जो जीवन के ज़्यादातर इनिशियल प्रश्न थे तो वहाँ पे सॉल्व हो रहे थे, और उसके बाद बुद्ध ने अपने खुद के प्रयत्न लगाए तब जाके बुद्ध बन गए। सिद्धार्थ गौतम ने खुद के प्रयत्न लगाए तब जाके वो बुद्ध बन गए। Sir getting my point? तो ये चीज़ को याद रखेगा, please remember this points, okay, कि if you want to achieve self realization, जिसे निर्वाण कहा गया है, तो आपको अल्टीमेटली प्रयत्न करने पड़ेंगे। और जिस दिन निर्वाण प्राप्ति होगी ना, जिस दिन निर्वाण प्राप्ति होगी तो आपके अंदर की जो ईगो है, आपके अंदर की जो डिज़ायर है, आपके अंदर की जो भी इच्छा है, वो सब कुछ खत्म हो जाएगी। और आपके अंदर की जो फायर है, आपके अंदर की जो आग है, वो खत्म हो जाएगी। आप ऐसे ऊपर लेवल के ऊपर चले जाओगे जहां आपको लगेगा कि सब मोह माया है, आप सुपर से भी ऊपर चले जाओगे। तो निर्वाण is a stage. ये प्रश्न आया हुआ था कि निर्वाण का मतलब क्या होता है। Where we see the extinction of desires took place. Extinction का मतलब क्या है कि आपके यहाँ पे जो भी डिजायर्स है, आपकी जो भी इच्छा है, वो सब खत्म हो जाती है। Everything comes to an end. समझे कि नहीं समझे? और इवेंचुअली जब डिजायर खत्म हो जाएगी तो आपका दुख खत्म हो जाएगा। इवेंचुअली जब डिजायर खत्म हो जाएगी तो दुख खत्म होगा। तो खुद प्रयत्न करिए सर, खुद प्रयत्न करिए, व्यक्तिगत एफर्ट नहीं करोगे तब तक नहीं होगा। वेरस वैदिक पीरियड के अंदर आपको एक दर्शन दिखेगा जिसका नाम है मीमांसा दर्शन। सो मीमांसा दर्शन की कहानी यह है कि मीमांसा दर्शन में फिलोसफिकल बेसिस ऐसे बनाया गया जहां बोला गया कि आपको यहाँ पे कर्मकांड करने पड़ेंगे, you are suppose to do some kind of rituals and then it will lead to moksha और सैल्वेशन या liberation. Sir getting my point और नॉट, है ना? तो लिखता है कि according to Buddhist traditions his last words to his followers were be lamps unto yourself as all of you must work out your own liberation. आप खुद के दिए बनिए, बाहर के दिए ढूंढने की कोशिश मत करिए। आपके अंदर ही उतनी ताकत है कि आप अपना खुद का इनफैक्ट है ना एक रास्ता चूज कर सकते हो। तो गांधी कहते हैं ना, be the change you want to see in this world. तो बुद्ध कहते हैं कि आप खुद के दिए बनिए sir, be the lamp unto yourself as all of you must work out your own liberation. आपको खुद की निर्वाण प्राप्ति करनी है। upsc में भी यही है दोस्तों, दिशा दिखाने के लिए हम हैं, पर मेहनत तो आपको खुद को करनी पड़ेगी। बुद्ध के टीचिंग्स हमको बहुत प्रैक्टिकलिटी दर्शाते हैं। वो भगवान के डिस्कशन में गए नहीं जो वैदिक पीरियड के अंदर बहुत चला।
भगवान ऐसे होंगे, भगवान ऐसे होंगे। महावीर की वे बहुत एक्सट्रीम थी, इसके लिए महावीर की पॉपुलैरिटी नहीं हो पाई उनकी टीचिंग्स की, क्योंकि वो जो अपने आप को जब 5 व्रत लेते हो तो it's a very extreme way of life, you can not follow it absolutely sir, it's very tough to follow that. उसके सामने बुद्ध को देखिए, बीच का रास्ता निकाला, कहते हैं be the lamps unto yourself as you all must work out your own liberation. खुद ही मेहनत करनी है, एकला चलो रे। सिविल सर्विसेज की तैयारी भी यही है सर। buddhism हमको बहुत चीज़ें सिखाता है सिविल सर्विसेज में। इनफैक्ट कल उठ के जॉब में जाओगे तो ऐसी ख़राब, मतलब मैं कहूँगा क्रिटिकल कंडीशंस भी क्रिएट होगी, लॉ एंड ऑर्डर की होगी, आपके ऊपर इंक्वायरी बैठेगी, you will be scrutinized by the media, you will be scrutinized by the public, you will be scrutinized by your own authority, but be the lamp unto yourself. आप अपने खुद के और राइटियस रहिएगा अपने जीवन के अंदर, क्योंकि बुद्ध ये कह के गए हैं आप हमेशा राइटियस रहोगे, गलत नहीं करोगे और राइट इंटेंशन के साथ करोगे, समाज के वेलफेयर के लिए करोगे, तो आप कभी भी कितनी भी स्क्रूटिनी में होंगे, you will be overcoming that crisis. और जब वो क्राइसिस से ओवरकम करोगे तो you will be attaining a state of nirvana. निर्वाण का मतलब ये नहीं कि फिजिकल डेथ, निर्वाण का मतलब है कि अंदर के अंदर की जो तृष्णा है, आपके अंदर की जो डिजायर्स है, वो खत्म हो जाएगी। और जिस दिन डिजायर खत्म होगी सफरिंग खत्म हो जाएगा, आप दुखी नहीं होगे सर। आप इतने बोधि बन जाओगे, आपको पूरी दुनिया का ज्ञान मिल जाएगा, आपको हर एक चीज समझ में आएगी कि सूरज क्यों ऐसे उगता है, पृथ्वी क्यों ऐसे चलती है, ये ऐसा क्यों कर रहा है। Getting my point? Everything you will comprehend, comprehend कर रहा हूं मैं, बता रहा हूं। आप हर एक चीज समझोगे और उसको बहुत इफेक्टिवली आप उसको गेन करोगे सर, इतने इफेक्टिवली गेन करोगे और वहां से ही आपकी लाइफ बदल जाएगी, पूरी तरह से बदल जाएगी। You will be completely change personality. UPSC में भी यही इंडिविजुअल एफर्ट्स लगाने की आवश्यकता है, पर बुद्ध ने इंडिविजुअल लगाने से पहले, व्यक्तिगत एफर्ट्स लगाने से पहले टीचर्स की मदद ज़रूर ली थी, क्योंकि वो टीचर्स ही थे जो बुद्ध को एहसास कराते हैं कि बेटा आप पहले फाउंडेशन बनाइए फिर इंडिविजुअल एफर्ट्स लगाइएगा, आप पहले सब्जेक्ट को सीखिए फिर इंडिविजुअल एफर्ट्स लगाइएगा। जैसे बुद्ध बुद्ध बने, उनको 5 साल लगा, 6 साल लगा बोधि बनने में। सिविल सर्विसेज की तैयारी भी वैसी ही इनफैक्ट बोधि बनने की तैयारी है। इनिशियली अगर रास्ता भटक जाओगे तो यहाँ 5 नहीं 10 साल निकल जाएंगे, पर पीटी नहीं क्लियर होगी। और अगर यही तैयारी के अंदर आप डेडिकेटेड वे के अंदर करना चाहते हो तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हो, क्योंकि एक शिक्षक के रूप में, एक टीचर के रूप में, एक फिलोसफर के रूप में, एक फ्रेंड के रूप में, एक गाइड के रूप में मैं आपको दिशा सही बताऊंगा। मेहनत तो आपको ही करनी है। We will never claim कि ये स्टूडेंट मेरी वजह से पास हुआ, क्योंकि वो व्यक्तिगत उसकी बहुत ही तपस्या थी, वो विद्यार्थी की बहुत मेहनत थी और वो विद्यार्थी ने अपना जी जान लगाया। पर हम ज़रूर से ये कहेंगे कि हमारा विद्यार्थी था, हमने उसको ये दिशा दिखाई कि बेटा इस सब्जेक्ट को ऐसे पढ़ना है, इसमें से यहाँ से ये क्वेश्चन आएंगे और इसको अप्रोच ऐसे करना है।
UPSC preparation is actually a preparation to become a Bodhi. रास्ता भटकोगे तो होगा ऐसा कि कभी निर्वाण प्राप्ति नहीं होगी, आपको जो लेवल पे जाना है वो कभी नहीं जा पाओगे। और बिना रास्ता भटके आप अगर एक गुरु की छत्र छाया में चले गए, टीचर की छत्र छाया में चले जाएंगे, आखिर में तो आपको व्यक्तिगत एफर्ट्स लगाने हैं। 16 घंटा मैं तो बैठने आऊँगा नहीं, मेंस लिखने के लिए मैं आऊँगा नहीं, प्रीलिम्स लिखने के रास्ता मैं आपको दिखाऊंगा कैसे अप्रोच करना है। जो बुद्ध को अलारा कल्म और उदक ने किया था, रामपुत्र ने किया था, वही कार्य हम आपके साथ यहाँ पे कर रहे हैं। With this note let's conclude the session today, क्योंकि बुद्ध के टीचिंग्स हमने आज ख़त्म किए हैं। बुद्ध यूनिवर्स को ट्रांजिट नेचर में मानते हैं, बुद्ध कर्म के अंदर मानते हैं, बुद्ध आत्मा में नहीं मानते हैं। वर्ण प्रथा को इनडायरेक्टली एक्सेप्ट भी करेंगे, उसके ऊपर कभी बाद में डिस्कस करेंगे सर। वो कहेंगे कि हर एक चीज़ शून्यवाद वैक्यूम में एग्जिस्ट करती है। गॉड को लेके इन्होंने अपनी क्लैरिटी नहीं दी, इसके लिए एग्नोस्टिक कहा गया है और हमेशा मध्यम मार्गीय कहा गया। इनफैक्ट बुद्ध इंडिविजुअल एफर्ट्स को ज़रूर से कहेंगे और कहेंगे निष्काम कर्म करिए तो निर्वाण प्राप्ति होगी, nirvana will lead to the ultimate reality of life. और इन्हीं बेसिस के ऊपर बुद्ध के टीचिंग्स धीरे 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 करके जब उनका मृत्यु हुआ तो after his death in the first Buddhist council यहाँ पे कंपाइल किए गए। तो compilation of teachings will take place, मैं आपको कल आऊँगा इसके ऊपर, और वहाँ से ही हम लोग देखने की कोशिश करेंगे कि बुद्ध के बहुत सारे फॉलोअर्स उभर के आए और ये फॉलोअर्स ने बुद्ध के विचारों को इतना प्रचलित किया, इतना प्रचलित किया कि एक संत, एक ज्ञानी इंसान, एक बोधि इंसान अपने जीवन के करीबन 450 साल के बाद या 400 साल के बाद पता चलता है कि भगवान बन गए, महात्मा बन गए। सर समझे कि नहीं समझे? तो ये थी कहानी बुद्ध की और उनके टीचिंग्स की। इसी प्रकार की और कहानियों को और फिलोसफिकल अंडरस्टैंडिंग अगर आपको चाहिए तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हो ऑन our plus courses, क्योंकि बुद्ध के साथ भी यही हुआ था कि वो रास्ता ठीक ना चुने होते तो हो सकता था कि बुद्ध को जिस प्रकार से इनफैक्ट है ना अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई वो ना हो पाती और बुद्ध बुद्ध ना बनते। आप भी बोधि बनने के रास्ते के ऊपर हो, रास्ता चूज करिए, जुड़िए हमारे साथ तैयारी के अंदर। UPSC सिविल सर्विसेज की तैयारी on the largest education revolution in this country. मैं क्रांति कहता हूँ ये शब्द को, क्योंकि जिस माध्यम के थ्रू हम आपके साथ कनेक्टेड है, डिजिटल माध्यम, फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, और उसके तहत एजुकेशन, जहाँ कहाँ 1.5-2 लाख रुपया फीस आप कहीं पे दे रहे थे, वहाँ हम लोग हार्डली 30-40 थाउजेंड के अंदर, 40-50 थाउजेंड तक आते आते तो in fact prelims, mains, optional तक की तैयारी, इंटरव्यू तक की तैयारी, notes, test series, everything under one roof. आज से शुरू कर दिया है हमने मॉडर्न हिस्ट्री का कोर्स, 11 तारीख से एक सेशन हो गया है। You are most welcome to attend. Recorded sessions मिल जाएंगे और बेस्ट पार्ट है आप मेरे से लाइव इंटरेक्ट कर पाओगे, जो कभी कभी यहाँ पे नहीं हो पाता है because of the limitation of time.
सो मैं आपको फिर से welcome करता हूँ। आप जुड़िए हमारे प्लेटफॉर्म के ऊपर और तैयारी को पुश करिए, बोधि बनिए। इंडिविजुअल एक्शन से ही बोधि बनना है, पर रास्ता चूज़ करना है तो आप हमारे साथ ज़रूर से आ सकते हो। Use this code while taking the subscription and join us on the biggest education revolution in the country. Thank you very much. All the best and God bless you.